हां जी सच एकाल जी सारे अनू इसले दिनी मैंनों दसां गुरू से बानते बेश्ट एक कॉंटेस्ट वच्चन दा मोका मिलिया जिते मोस्टली यंग से क्वीर ते पहना शामिल सन। पर उत्य मेंनों एक दुख परी गल मैसूस होई के बाकी मानियोग से के इतास ता बड़ी दूर दी गल है। साधी नवी पिड़ी अपने गुरू से बानते इतास बारे वी बाला कुझ नहीं जान दी। इसली मैं सोचया के अगे तो इस चैनल ली वीडियो बनो दे समय गुरू से बानते इतास नू पहल दिती जाओगी। हाला कि सानू अपने वडेरियां दा सारा इतास पता होना चाहिदा है पर गुरू से बानते इतास पता होना सब तो जुरूरी है। क्योंकि बन्दी चोड़ दिवस ऐसे हफते ही है तो आज गाल करांगे इस दिन दे इतास नू रचन वाले मेरी पिरी दे मालक छेवे पाशा तांशिरी गुरू हर गोबिंच साहिब जी दी। क्यों ते किमें लडियां एस सारे सवालां दे जवाब जानांगे इस वीडियो विच पर शुरू करन तो पहला जेदो सी इस चैनल ते नवे आये हो ता चैनल लों सस्क्राइब करके बैल आइकोन जुरूर प्रेस कर देओ तांजो मान योग सिकी तास नल जुड़े शांद देवजी दे दिरबार लग गया हुए है संकता माराज दे चरनी नतमस्तक होके दसवंद पेटा कर रही है हन ओसी समय काबल तुओं एक प्रेमी सिखने एक खास तरह दे बहुत मेंगे वस्तरां दे जोड़ा पेंट करके कहा कि पाच्छा ए वस्तर में खास तोरते माता गं जी कोल पेज दिते ते माता जी ने किसे खास मोके दे पौण लई उन्हानों सामके रख लिया मेंगे वस्तरां दी संबाल करनी भी बहुत जरूरी हुन दी है सो बरसाती मोसम लंगन तो बाद माता जी ने एक दिन ओ वस्तर तोपल वोण लई शाथ ते सुक्णे पाई होई सन ओननों वेक के माता जी दे जिठानी बीबी कर्मों इर्खानाल सड मच गई ते शामनों अपने पती यानि के गुरू जी दे वड़े प्राव बाबा प्रित्वी चंद दे करेयों ते उनननों मेना मार के केंदी है के वड़ा पुतर तू सी जे तेरे लच्छन चाजदे ह आलक आपा होना सी गुर्गद्धी कारण मेरी संकन नों एहोजी अप्रशाका पौन नों मिल दिया हन जो दिल्ली दी मारा निकोल वी नहीं हन प्रित्वी चंद जोके पहलां तो ही गुरू जी ते लगदा सी केंदा है के पागवाने कब रोनी क्यों है एक गुरू गद्ध तक यानि कि व्यादे 21 साल बाद तक ओना दे कर कोई संतान नहीं सी जोदो बबा प्रित्वी चंद ते बिबी कर्मों शरेयाम परी जुड़ी विच माता गंगा जी नों आंत्री न खत्री कह के मेने मार दे ता माता जी नों बोथ बुरा लगदा बोथ वार ओना दिया अक् बिखरकार एक दिन माता जी ने गुरू सहे मोरे हथ चोड़ के बेंती कीती के पाशा तुसी सब्दियां चोलियां पर दे हो किर्पा करके मेनुवी संतान दी दात बक्षो सत्गुरु फरमाए के पागवाने मेरे कोल ता जो कज है ओता संगत्दा है जे कोई होर वड़ा मा बखन दा लंगर लेके बाबा जी कोल गए तेवन डांते असमें तक चाइरा गुरुआं दे जीवन नाम ते बंद्गी वाला ही रहा सी इसलिये एक विद्यग जीवन աानत President समझ विच नहीं आई तो पुत्तर दा वर पाखे वो बहुत खोश होए ते कुछ समय बाद 19 जून 1595 नूं पंजमे पाश्चा दे कर सपुत्तर दे रूपी 6 पाश्चा ने अवतारता रण कीता अपा बुड़ा जे नहीं इना दा नाम करण कीता हर गोबिंद जदो शिर्गुरु हर गोबिंद सैब जी दे प्रकाश ते पूरे अमरसर श जिर्गुर हर गोबिंद सैब जी दे अवतारता रिंकन ते बाबा प्रिच्वी चंदा अपने पुतर दे गुरुगदी ते बैठन दा सुपना टूटता देसरे आसी अईने साला दे सुपने नूए नी छेती के में पोल सक देसन सोना ने उप्राले करने शुरू कर दी ते ते उसनों किया के तू अपने स्रीर ते जित्तो बच्चा दोद चंगदा है वो ते जहर लाके जाईं ते बच्चे नों चुक लईं। पर मरन तो पहलाओ प्रित्वी चंदी पोल जरूर खोल गई। इस वाके नाल प्रित्वी चंदी बड़ी बिदनाम्मी होई पर उसते सिर्था दोल्त दे शोलत पोन दा पूत्सवार सी ओ हजेवी नी सुद्रया। सिख्या देन दा। एज मेवारी वी बबब बुड़ा जी नों ही सोंपी गई। बबाबा जी ने बालक हर गोबिन्दनों शस्तर विद्या, कोड सुवारी, गुर्मुकी, गुर्बानी संत्या, ते राकी, रिसाइन विद्या, एतु तक के तारा मंडल दी वी सिख्या दित पंजबे पिता दे वद्य प्रबावतों मुगल बाश्या अपने अपनों ऐस रखत मेशूस करदा सी। उत्तों दे दिर्बार्च कन पर नवरगे चंदू वरगे चंदू वरगे चंचे सन। जो एक दिया चार मना के दस दे सन। इनना सब्दा ने तीजा ए निकलिया के श इदे पिता नाले सब कुछ वाप्रिया सी, ओ मुगला नाल टक्कर लेंदा निश्चे कार चुक्या सी। गुरु अर्जन देव जी लहोर जानतों पहला श्रीगुरु हर्गोबिन सहिब जीनु गुर्गदी सोंप गई सन। ते अपने पिता दी धर्दनाक्षे इदी दी श्रीगुरु हर्गोबिन सहिब जीने दरवार विच खलो के मीरी ते पीरी नादिया दो तलवारा तारन करके मुगला दे खलाफ बगावद दा इलान कर देता। मीरी दी तलवार जबर ते जुलम दे खलाफ हत्यारबंद टक्कर लेके अपने हक लेंड ते राज करन दा प और कोई चारा ही नहीं हुनता पर राज मिलन तो बाद वी रब नों याद रखना सच मुझ खंड़े दी ता आरते चलन दे बराबर है दोन्य तलवारां चो पीरी दी तलवार दो इंच वड़ी सी जो इस कल्द प्रतीक सी की राजनीती हमेशा तर्म दे अदीन होनी नहीं चाहिदा सानु वधिया शस्तर मेंगी नसल दे कोड़े ते सेतमंद जवानिया पेड कीतिया जान जयो चोंदी हन के असी वी उन्ना दी पाशा विची गल करिये ता सिक एवी चंगी तरह जान दे हन क्योंके जंगे मिदान वीच सिर्फ सिर्फ वड़े ही नहीं जाने सिर्फ देने वी पहने सी इसलिए जेड़े वचारे थोड़े जेट ले सक सी उकपर आ गए उन्ना ने जाके माता गंगा जी नो शिकाइद कर दिती कि माता जी साड़े पहले गुरुआ ने शांती दी राच उनी सी ते त्वाड़ा पुतर हत्यार चक के जालमां दे सिर्फ फेन दी गल कर रहा है तद इन्ने सलना बाद माता जी नो बबाब भुड़ा जी दे कहे बोल समझाए ते उन्ना ने गो जवाब दिता कि मेरे पुतरदा ता जणमी इससे कमली होया है इस तो मात गुरु जी ने बबाब भुड़ा जी ते पाई गुर्दास ती तो हर मंदर सेब दे लाकेशी रे अकाल तक सेब दी उसारी करवाई जो के सिख राजनीती दा केंदर सी गुरु से फरमाए के मैं एहो जे तक्त रचन जा रहे हां जिते उन्ना नुव इंसाफ मिलूगा जिना गरीबा दे मुजलूमा दी हकुम्मत दे तक्ते कोई सुनवाई नहीं हु कर देता सी ते सिर्फ वी प्रसेंट वोटा नाल ब्यांत सिंग मुख मंतरी बनेया सी ते उसने सिखांते जेडा केहरट आया उसता संताप साधियां पेडियां आजवी पुगतरियां हान पंजाब च सटकांते कोई जवान सेख नी सी दींदा एनना वड़ा कतलयाम होया सी समय सड़ा गुरू जी दे निती बदलन नाल हुन होली होली महाल भी बदलन लग पया सी जीना मजलूमा दे गरिबान दी कोई फ्रयाद नी सी सुनदा एहोजे लोगान हुने का आस दी किरन दिख लग पयी सी होली होली गुरू करदा जस एनना वद्दा गया के दूरों अनेका लोग अपड़ी फ्रयाद लाएके दरबार से पहुंचन लग पे नाल ही छेवे पाश्चा दे हुकमते नोजवानानों शस्तर विद्या को और स्वारी ते युद नितिया सखाईयां जान लग पियां पंदरा सो तो वद एहो जेस एक नोजवान इस आर्मी विच शामिल हो गे जेड़े केंदे सन के सतगुरू सानों दो वक्त दी रुखी में सी रोटी दे छे में इनने बाद तंटक कन्वेक चोड़ा दे दियो आज तो बाद असी करनी जाना जित्ते कहोंगे उत्ते अपने स्रीर दा ठीकरा पान दियांगे एस सारी अंगला होली होली मुगल दिरबार विच जांगीर कोल पुंचन लग पियां ते पंचोण वाले कौन सन ओही चंदूवर गे गपी जड़ियां एक दियां चार बना के दस दे सन ओ केंदे सन के बादशाय सलामत अरजन नू मारन तो बाद ओदा पुतर बगावत ते उत्तर आया है ओने हमलेली फोज त्यार कर लेई है तो अडे राजदे अदीन ही ओ अपना तक्त लागे बैठदा है ते अवाम नू तो अडे खिला पड़ का रहा है हर रोज इस तरन दिया गला सुन तो बाद जांगिर ते मन विच ऐस ऐसता महसूस होन लग पई आखिरकार उसने गुरु सहबाननू पत्तर लिख्या के मैं अपनी करनी ते बहुत शर्मिनदा है तो अडे पिता जीन श्याद कर ली मैं माफी मंगदा है मेरी सेथ अजकल ठीक नी रेंदी ते साधे शाही पीर ने क्या है के जिन्नाचर में तो अपने मेला विच रखके तो अडी सेवा नी करदा अपनी करनी ते पश्तावा नी करदा मैं ठीक नी हो सकदा इसले फिर जांगिर दे सद्धे ते गुरु पिता दी दिल्ली विके आमद होई जांगिर ने बड़े अदब सदकार नाल गुरु जी दा सवागत कीता कुछ दिना तक उन्ना नू अपने मेल विच रखके सेवा करन तो बाद के महाराज तुसी अपनी तश्रीव नू गुवाली अर्दे के लेविके ले चलो मैं अपने कुछ जरूरी कम निप टौन तो बाद तुआ नू एक कफ़ते विच उत्ते मिलदा हूँ इस लई फर शाही सवारीच बढ़ाके गुरु जी नू गुवाली अर्दे के लेविके पेश दिता गया देरसल गुवाली अर्दे किला किसे समय मुगलान दी मन पसंद ता हूंदा सी पर आज गल इसनो वी आई पी जेल दी तरह यूज किता जानदा सी इस जांगिर दी राजनीती दा एक हिस्सा सी के उसनो जेड़े जेड़े राजे सुल्तान या किसे तार्मी कागु तो थोड़ा बहुत भी खत्रा में सूस हुन्दा सी उननो गुवाली अर्दे किले विके कैद कर देंदा सी गुवाली अर्दा किला एस करके बदनाम सी के जांगिर ने थे जिनूवी कैद किता सी ओ कदे जोंदा इस तो बार नी निकले सी उस दे पिंजरी बार जन दे सन क्योंके एते किले विच केदिया नो जो रुखा मिसा खाण नो दीता जन दा सी ओ दे विच भी मिठा जेर यानिके स्लो पोईजन मिलाया होंदा सी एस किले दा दिरोगा जिसनो अप आज गल दी पाशा विच जेल सुप्रीटेंडेंट केंदे हां उस दा नाम सी पाई हरदास जी ओ गुरुजी जी शक्षियत तो बहुत ज़्यादा प्रभावित होया सी चंदू दे पुतर ने गुरुजी ली जेहर राल सनी होई एक पशाग पे जी सी जिसनो पौण तो बाद जेदो पसीना होंदा सी ता चमडी राही जेहर शरीर वीच दाखल हो जानदा सी दोरोगे पाई हरदास जी ने ना तो गुरुजी नो पशाग पौण दीती ते नाई उत्तोंदा पोजन करन दिता गुरुजी दे नाल दिल्ली ते बाद विच गवालियर दे बुहे तक आये सेंग दोरोगे दी रजामंदी नाल गुरुजी नो मिल सक्दे सन पोजन विच जहर दी गल सुनन तो बाद और शेहर विच जाके ठिठियारां कोल जी तोड मेंत कर दे पैसिक मागे लिओंदे ते पोजन ते आर करके पहला गुरुजी नो शुकोंदे फेर उत्तोंदे कैदी राजयानू ते फ़र बचा खुचे आप शक दे जहर पर रहा खाना चड़न तो बाद कैदियान दी सेध विच सुदार होन लग पया किले विच पजन बंदगी शुरू होगे लम्मे समय बाद राजयान दे मन विच जिन्दगी दे एक आस जगी ओद्रो शरी अमरसल सहिब संगता विराग विच आगया के एनना लम्मा समय बितन ते बाद भी गुरू जी हज़े तक वापस नहीं परते संगता ने एक मुहिम शुरू किती बाबा बुड़ा जी दी अगवाई विच एक मशाल एक निशान सहिब ते खंडा लेके किर्टन कर देया ए संगता पिंड़ पिंड़ हों देया अमरसल सहिब तो गवालियर दे किले तक पहुंचिया एक सो पंग साल दी उमर दे बाबा बुड़ा जी ने गवालियर दे किले दा रास्ता पैदल तैय कीता पर द्रोगा वी मजबूर सी और संगता नू अंदर नी ओन दे सकता सी गुरु जी दे कैंडते सिर्फ बाबा बुड़ा जी नू ही अंदर जाके मिलन दी इजाज़त दिती गई बाबा जी ने किया के सद्गुरु संगता लंबे समेतो तो अनू उड़ी करिया हन इस दीन दुनिया दे मालक नूस ने कैद करके रख्या हुया है एता जांगिर्दा व्यम है किर्पा करके हुन वापिस आ जाओ गुरु जी फरमाए के बाबा जी में छेती ही वापस आ जाओंगा पर जिन्ना चे रसी वापस नहीं हो दे बिल्कुल इसे तरह दी चोंकी तुसी रोज हर मंदर सहीब सरोवर दे चारे पासे कड़नी है जेडियां संगता साथे दर्शन करना चोंदिया हन ओ पावना नालो उस चोंकी विच शामिल होन मैं उन्हानों ओते ही दर्शन दे देऊंगा तुसी जदो कदी भी दिर्बार सहीब गए हों ओते शाम मेले बुर्जूर्ग बाबा बुड़ा जी दी याद विच अज भी ये चोंकी कड़ दे हन क्योंकि उन्हान दी पावना है कि पज गिने चुने सेंग ही सांबे होया हन ते लुप थो और तो पहला इसनों संबन दी सक्त जरूरत है समा ऐसे तरह लंगदा रहा हफ्तेयां तो महिने तो महिने तो सालना बीट गए पर जहांगीर ने गुरू जी नू रिहा करन दा नाम नी लिया हर दिन संगतां दा दूरो दूरो के लिये ते मथा टेकन ओन ते पर किर्मा करन दा हुजूम लग गया रहनदा सी गुरू जी दी रिहाई विच दो लोगा ने बड़ा रोल अदा किता पहला सी जहांगीर दा शाही हरकीम वजीर खान जो गुरू करदा पका मुरीद सी उस दी एक जान लेवा बिमारी पंजवे पाश्या श्रीगुरू अरजन देव जी दी मेर नाल ठीक होई सी तो उसने सारी जिंदकी सुक्मनी से पड़े बिना करतो बार पैर नी रख्या सी और बहुत वार कहनदा सी कि बादशात वाड़ी बिमारी किसे हकीम दे वस्दी नहीं है तो उसी गुरू जी दी शरन लोता ही ठीक हो पाऊंगे जहांगीर ने दूरों दूरों विदेशा दो भी कई खास हकीम बलाए पर उस दी बिमारी दा इलाज ना हो सक्या जहांगीर साइन मियामिर जी दा मुरी दा मुरीद सी ते साइन जी गुरू सहव दे मुरीद सन ते इस तो बात जहांगीर कोल पहुंचे जहांगीर ने पुच्छे आ के साही मियामीर जी मेरी बिमारी ठीक क्यों नहीं हुंदी मैं खुश क्यों नहीं रह पूंदा कोई राद घौंदी किरपा खरो ता साही मियामीर जी ने जवाब दीता के जहांगीर रबी रूहानों कैद करनवाले आप कदे खुश नी रह सकते संगत ते गुरु सहब दा पर भाव वेक के ते मुगला वलो रबदी ते ना पूझे जानवाले साही मियामीर जी ते फटकारन ते जहांगीर नो आकरकार आकल आ ही गई उसने द्रोगे नो चिठी लेके गुरु सहब नो अजाद करनों केहा द्रोगे ने खुशी खुशी एक खबर गुरु सहब नो सुनाई पर गुरु जिने कल्या रहा हों तो मना कर देता कारण पुच्छन ते गुरु जी फरमाए के साड़े जान बाद इस किले दा महौल पहला वरगा ही हो जाओगा ते असीनी चोंदे के एक लोग एक वर फेर नरक वर की जिन्दगी जीन जैसी जावांगे ता इना सबनों नाल लगे जावांगे नहीं ता फिर एथे ही रहांगे एक लड़ जा तो जहांगीर तक पहुंची ता उन्हें सियासत दाना वंगू चाल चली कि चलो ठीक है पर जिन्ने लोग गुरु जी दा लड़ फर के बार रिकल सकते हन सिर्फ उनने ही जान गे उसने सुचा के लड़ फर के ता वत्तो वत दो या तेंजने ही जा सकते हन ते एस गल्दा फैंसला कर ली ए राजे आपस विची लड़ दे रहनगे ते कोई भी अजाद ना हो पाऊगा पर गुरु जी ने जहांगीर दियां सारी चला फेल कर दे हुए द्रोगे दे रही एक भवंजा कलियां वाला चोला सवाया जी दे लड़ फर के सारे भवंजा दे भवंजा राजे ही के लिए चो बार आ गई गुरु जी दे कैद विच रहन दे समय दे इता आसकारां दी आड़ाड रहे है कोई केंदा है तेन साल कोई पांज ते कोई बारा साल दास दा है पर जे तथा नू ते अनाल देखिये ता 1609 विच अकाल तक साहिब दी उसारी किती गई ते 1613 विच गुरु साहिब दे पहले पुतर पाई गुर्तिता जी दा जनम हंदा है तो ए समाल लगबग 2 तो 20 साल दा प्रतीत हुंदा है गुरु जी दे अमरेच सर पहुंचन दी खुशी विच सारे नगरविच दीप माला कीतियां गया मठाईयां वंडियां गया ते गुरुमत समागम होई सारे पासे खुशियां मनाईयां गया एसे दिननों ही आज आज आपाज बंदी छोड़ दिवस दे रूप विच मिनोने हां कुजी दा आसकर ए विकेंदे हैं के गुरु सेब दे अमरेच सर पहुंचन दा मेहिना होर सी पर जदो गुरु कर रहनदा प्रबंद निर्मले सिख्छा ने संबया ते इसनों दुवाली दे नाल मनोना शुरू कर दिता पर जे आपा दसम पिता श्रीगुरु गोबिन सिख्छी दे हुकमना में पढ़िये पर उना विच साफ साफ दुवाली दे नाल इसनों मनोन दा जिकर मिलदा है इस तो लावा पाई मनी सिख्छी दी शेहिदी दी कटना दावी बंदी छोड़ दिविसनल गैरा समध है जो के निर्मले सिख्छा तो पहला दी गाला है शिरीगुरु हर गोबिन सहब जी ने अपने जीवन विच कुल चार जंगा लड़िया सी ओ कदों ते किवे लड़ियां इस दा जिकर आपा नेक्स्ट वीडियो विच करांगे क्योंकि वीडियो अल्रेडी बहुत लंबा हो चुक्या है वीडियो पसंदा है होवे ता लाइक करके इसनों के वद्तो वद्त शेयर जरूर करे हो ते चैनल नो सस्क्राइब करके बैल आइकोन भी दब देओ ता जो इस तरह दे शांदार वीडियो दे नोटिफिकेशन तो आड़े तक पहुंच दे रहे हैं ते सनों इंस्टाग्राम ते भी फोलो जुरूर कर लेओ क्योंके नवे मेनेजर देओं तो बात ओते वी डेली दा शांदार कॉंटेंट अपलोड हुंदा है ते जान तो पहला कमेंट बॉक्स विच वाहिगुर जी लेकिए अपनी हाजरी जरूर लवायो वाहिगुर जी का खाल